मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर हर अपडेट पर रखें नजर।
नमस्ते दोस्तों Skymet वेदर में आपका स्वागत है। मेरा नाम महेश पलावत है। अब मानसून अपने आखिरी पड़ाव पर पहुँच चुका है, यानी कि मानसून आपको पता है कि 1 जून से लेकर के 30 सितंबर तक पूरे भारत में मानसून की बारिश होती है। हालाँकि मानसून कभी-कभी अक्टूबर के पहले हफ्ता में या दूसरे सप्ताह में भी विदाई लेता है, लेकिन मानसून की जो बारिश का काउंटिंग होती है वो 1 जून से 30 सितंबर तक की होती है। और इस बार जो अनुमान था हमारा भी नॉर्मल मानसून का था और मौसम विभाग का भी नॉर्मल मानसून का था, लेकिन अब लग रहा है कि अब अब नॉर्मल मानसून खत्म होगा। 107 परसेंट ही बारिश जो है वो मानसून की रहेगी, यानी कि सामान्य से 7 प्रतिशत अधिक बारिश रहेगी पूरे भारत को। और 96 परसेंट से लेकर के 104 परसेंट के बीच में अगर बारिश होती है तो उसको नॉर्मल मानसून कहा जाता है। और मानसून ये 100 जो चार परसेंट से लेकर जो छियानवे परसेंट का जो, जो दायरा है ये होता है लॉन्ग पीरियड एवरेज का जो परसेंटेज होता है, यानी लॉन्ग पीरियड एवरेज होता है 1 जून से 30 सितंबर तक पूरा भारत जितनी बारिश लेता है उसको लॉन्ग पीरियड एवरेज कहते हैं, और उसका जितना प्रतिशत होता है या कि 96 से 104 परसेंट होता है तो उसको नॉर्मल कहते हैं। 105 से 110 के अबव नॉर्मल कहते हैं, 110 परसेंट से ज्यादा होता है तो उसको एक्सेस रेनफॉल कहते हैं। तो इस बार अबव नॉर्मल रेनफॉल होने की संभावना दिखाई दे रही है और अक्टूबर का महीना अब आने वाला है। और अक्टूबर का महीना आपको सबको पता है कि वेस्टर्न डिस्टर्बेंस यानी पश्चिमी विक्षोभ का महीना होता है, यानी कि उसकी शुरुआत हो जाती है। हालाँकि शुरुआती दौर में पश्चिमी विक्षोभ बहुत ज्यादा स्ट्रांग नहीं होते, सेकेंड वीक के बाद यानी तीसरे या चौथे सप्ताह में जो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस है वो आना शुरू हो जाते हैं और पहाड़ों पर बर्फबारी देना शुरू करते हैं। शुरुआती दौर में ऊँची पहाड़ियों पर यानी कि जो अपर रीचेज होती है उस जगह पर बर्फबारी देते हैं। फिर धीरे धीरे इनका असर यानी नवंबर और दिसंबर और जनवरी में बहुत ज्यादा हैवी स्नोफॉल देते हैं और उनका असर मैदानी भागों में पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, दिल्ली और कभी-कभी उत्तरी राजस्थान और उत्तरी मध्य प्रदेश तक दिखाई देता है। तो वो अभी आने में समय है, लेकिन अब बात करते हैं कि अब क्या रहने वाला है कि एक एंटी साइक्लोन बन गया है। एंटी साइक्लोन बनने का मतलब है कि मानसून की विदाई की शुरुआत के लक्षण दिखाई देने लगे हैं। और जब एंटी साइक्लोन बनता है तो जो उत्तर पश्चिमी शुष्क हवाएँ हैं वो जो पूरे एटमॉस्फेयर की नमी को कम कर देती हैं, और जब नमी कम हो जाती है तो बादल बनना कम हो जाते हैं, और बादल नहीं बनते तो बारिश नहीं होती, और बारिश नहीं होती तो आपको पता है कि मानसून विदाई की तरफ हो जाता है, यानी हटने लग जाता है। तो जम्मू कश्मीर, गिलगित बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद और लद्दाख और हिमाचल प्रदेश, इस इलाके में बारिश की संभावना बहुत ज्यादा कम है। उत्तराखंड में हल्की से मध्यम बारिश की गतिविधियाँ अगले 24 घंटों तक रहेगी, उसके बाद वहाँ पर भी खत्म हो जाएगी। पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, राजस्थान और गुजरात, ये जो इलाके हैं अब ये शुष्क रहेंगे, यहाँ पर बारिश की संभावना बहुत ही ज्यादा कम है।
और अगर क्योंकि नमी थोड़ी बहुत बनी हुई है, जैसे गर्मी बढ़ रही है तो थोड़ा बहुत जो लोकल बादल बनेंगे वो थोड़ी बहुत बौछार चार पांच मिनट की देके चले जाएंगे, उससे कोई खास असर नहीं होने वाला, ना तापमान गिरेगा ना कुछ फर्क पड़ने वाला है। और जो फसलों की कटाई है वो राजस्थान और पश्चिमी मध्य प्रदेश में अच्छी तरह हो सकती है, यहाँ पर कोई भी खतरा अब हमें दिखाई नहीं दे रहा है। हालांकि धार, खांडवा, खरगोन यानी ये जो इलाका है जो दक्षिण पश्चिमी मध्य प्रदेश का, यहाँ पर हल्की फुल्की बौछारें अभी भी संभव नजर आ रही हैं। तो कुल मिलाकर के ये पूरा इलाका अब शुष्क होने वाला है और मानसून धीरे धीरे यहाँ से हटना शुरू हो जाएगा। अब पूर्वी उत्तर प्रदेश में जो हल्की फुल्की बारिश थी अब वो भी समाप्त होने वाली है। अब केवल बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, पूर्वी मध्य प्रदेश और विदर्भ, ये जो इलाके हैं इन्हीं इलाकों में हमें लग रहा है कि बारिश की गतिविधियां इन इलाकों में अब दिखाई नहीं देने वाली हैं और केवल पूर्वी भारत में ही बारिश रहेगी। तो मानसून धीरे धीरे आगे बढ़ेगा, यानी कि बढ़ना शुरू हो जाएगा, हटना शुरू हो जाएगा और 15 अक्टूबर जो नॉर्मल डेट हो है उस समय पूरा मानसून हट जाता है। और अगर हम और दक्षिण की तरफ चलते हैं तो तेलंगाना में छुटपुट बारिश की गतिविधियां, जो विदर्भ से लगा हुआ इलाका है और छत्तीसगढ़ से लगा हुआ इलाका है, यहाँ बहुत हल्की बारिश की गतिविधियां रहेंगी। लेकिन पूरा जो दक्षिण भारत है उसमें मानसून अब कमजोर रहेगा। और अब धीरे धीरे क्या होता है कि मानसून जब केवल पूर्वी भारत की तरफ ही सीमित रह जाता है, उत्तर पूर्वी भारत पर रह जाता है। अब क्या होगा, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, केरल और तमिलनाडु, ये सारे इलाके पूरी तरह शुष्क रहेंगे। और ये जो कोस्टल, दक्षिण कोस्टल आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के कुछ इलाकों में छुटपुट बारिश की गतिविधियां रहेंगी। और ये जो इलाका है, यानी कि हम कह सकते हैं कि लक्षद्वीप हो गया और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, इस इलाके में अभी बारिश की गतिविधियां ना के बराबर है, यानी कि मौसम पूरे भारत का लगभग शुष्क रहेगा। केवल पूर्वी भारत और मध्य भारत के कुछ इलाके, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, पूर्वी मध्य प्रदेश और विदर्भ, इस इलाके में हल्की फुल्की बारिश रहेगी। और बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल और पूर्वोत्तर राज्यों में हल्की से मध्यम बारिश रहेगी। उत्तराखंड में अगले 24 घंटों के लिए छुटपुट बारिश रहेगी। उसके बाद बारिश की गतिविधियां केवल पूर्वी भारत में सीमित रहेगी। उत्तर पश्चिम भारत और पहाड़ों पर मौसम शुष्क हो जाएगा। दक्षिण भारत में भी मानसून बहुत ज्यादा कमजोर हो जाएगा। Skymet वेदर में अभी के लिए इतना ही।
मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर हर अपडेट पर रखें नजर।